Eisha और Alice की दोस्ती के बीच में पड़ी दरार। शुरुआत से ही जहां बिग बॉस के घर में दोनों की एक अच्छी खासी बॉन्डिंग देखने के लिए मिली, दोनों एक दूसरे की बहुत ही सगी सहेलियां बने घर में घूम रही हैं। लेकिन यहां पर शो का एक प्रोमो रिलीज हुआ है जहां पर Eisha और Alice दोनों की ही जबरदस्त लड़ाई देखने के लिए मिली है। जी हाँ दोस्तों, वेल यहाँ पर बात हो रही है एक मेकअप पाउच को लेकर और इसी बात पर Alice बहुत बुरी तरह से भड़क चुकी है कि वो इस चीज में कंफर्टेबल नहीं है कि उनका सामान कोई छुए। वहीं Eisha को इस बात पर गुस्सा आ रहा है कि वो एक इतनी छोटी सी बात का इतना बड़ा मुद्दा कैसे बना सकती हैं। दोनों के बीच यहाँ बहुत ही ज्यादा आर्ग्यूमेंट होते हुए नजर आ रही हैं। यहाँ पर Alice जो है वो बात करने को तैयार नहीं है। Eisha उन्हें बार बार समझा रही है और कह रही है कि मुझसे इस टोन में बात मत करो, मैं बहुत ही प्यार से बात कर रही हूँ तो तुम भी प्यार से बात करो। लेकिन Alice है कि वो किसी की सुनने को तैयार नहीं है। वहीं ना सिर्फ इनकी दोस्ती के बीच में दरार पड़ी है बल्कि यहाँ पर Avinash भी लपेटे में आ रहे हैं। दरअसल Avinash Alice से बात करने की कोशिश करते हैं लेकिन Alice Avinash को भी भड़का रही है कि मुझसे गुस्से में बात करने की जरूरत नहीं है, मुझ पर चिल्लाओ मत। Avinash इस बात से गुस्से में होकर वहां से चले जा रहे हैं और कह रहे हैं कि बस मैं और ज्यादा नहीं कर सकता, मैं इसे ज्यादा नहीं समझा सकता। Alice कहती हैं कि हाँ तो मत करो, तुम जाओ यहाँ से। भाई अब Alice का ऐसा मूड देखकर, उसका ऐसा बिहेवियर देखकर Eisha बहुत ज्यादा रोते हुए नजर आ रही है। Eisha का दिल टूट चुका है। Avinash Eisha से बात करते हुए नजर आ रहे हैं लेकिन Eisha को Alice का बिहेवियर समझ ही नहीं आ रहा है कि इस लड़की के दिमाग में आखिरकार चलता क्या है। वेल, यहाँ पर जिस तरह से दोनों ही एक दूसरे से बहस कर रही हैं, लगता है कि अब इनकी दोस्ती टूटने की कगार पर है। और अक्सर बिग बॉस में ऐसा होता है कि जो शुरुआत से ही दोस्त होते हैं, आखिर तक आते आते वो एक दूसरे के जानी दुश्मन भी बन जाते हैं। तो यहाँ पर कुछ ऐसा ही लग रहा है, लेकिन ऐसा होगा या नहीं अब ये तो आने वाला वक्त ही बताएगा। लेकिन आपका क्या कहना है Alice और Eisha की इस लड़ाई पर? क्या आपको लगता है कि Alice जो लड़ाई कर रही है Eisha के साथ वो बिल्कुल सही है? आप हमें कमेंट में बताना बिल्कुल ना भूलें और इसी के साथ तमाम खबरों के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें।